हेलो फ्रेंड्स, मैं Satya Pandey, Maya creative garden में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। आज इस वीडियो में मैं जो गर्मियों का सबसे खूबसूरत पौधा है पर्सलिन और मॉस रोज, जिसे 9O'Clock भी कहा जाता है, आज उस प्लांट के बारे में मैं आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा फ्रेंड्स, और अगर वीडियो पसंद आए तो please like share subscribe ज़रूर कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी जो भी नई वीडियो हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके, आप मेरी अगली वीडियो को देख पाएँ। तो दोस्तों, ये खूबसूरत पौधा है पर्सलिन और मॉस रोज़। जो मॉस रोज़ है और पर्सलिन है, दोनों के फ्लावर जो है बहुत ही खूबसूरत होते हैं। और ये जो प्लांट है ये बहुत ही आसानी से नर्सरी में जो है उपलब्ध होता है। और इनमें जो फूल होते हैं वो छोटे-छोटे गुच्छों में फ्लावर आते हैं इसमें। और इस प्लांट की जो कीमत है वो बहुत अधिक नहीं होती है, 10 से 20 रुपये मात्र इनका प्राइस होता है इन पौधों का। और बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं पौधे। और आप देखेंगे आप तो गर्मियों में ये जो पौधा है ये सबसे अधिक आपको देखने को मिलेगा नर्सरी के अंदर। और इनमें जो फ्लावर होते हैं वो बहुत ही खूबसूरत होते हैं, white colour, dark pink colour, light pink colour, ऐसे ऑरेंज कलर, ऐसे बहुत ही येलो कलर, ऐसे बहुत ही खूबसूरत कलरों में ये प्लांट जो है मिलता है। और ये कटिंग से बहुत ही आसानी से ये पौधा लग जाता है। और अगर आप इसे एक बार नर्सरी से लाती हैं या कहीं से भी इसकी एक भी कटिंग अपने गार्डन में आप लगाते हैं तो आने वाले समय में आपके गार्डन में ये ढेरों प्लांट इससे तैयार हो जाएंगे, क्योंकि इतना हार्डी प्लांट है फ्रेंड्स, इतना हार्डी प्लांट है कि जैसे ही जब सर्दियां आती हैं तो इनकी जो लीव्स वगैरह है बिल्कुल सूख जाती हैं। सिर्फ इसमें ये इस प्रकार से ये जो डंडी सी आप देख रहे हैं बस ये ही रह जाती है और लीव्स इसमें से एक तरीके से ख़त्म ही हो जाती है। लेकिन जैसे ही गर्मियाँ आती हैं और हम इनमें पानी डालते हैं और जैसे ही गर्मियाँ स्टार्ट होने लगती हैं, ये पौधा फिर से हरा भरा हो जाता है और इनमें फूल आने शुरू हो जाते हैं। यानी ये पौधा कभी नहीं मरता है, कभी नहीं। जैसे ही आप इसको छोड़ेंगे इस प्लांट को जिस पॉट में, ये वैसा ही आपको अगले सीज़न में दोबारा से फूल देने लगेगा। तो मेरे पास इसकी बहुत सी कटिंग तैयार है फ्रेंड्स, और कुछ नहीं है इस प्लांट को लगाना, बस आप एक छोटी सी कटिंग को ऐसे आपको लेना है, इसको यहाँ से आप कट कीजिए और यहाँ से इसको कट करने के बाद जो है मिट्टी में लगा दीजिए। जैसे ये है, मैं यहाँ से इसको कट करती हूँ और ये है मेरा पॉट, और इसमें बस मुझे इसे मिट्टी में इस तरह से खोल करने, होल करके इस प्लांट को यूं दबाना है, इस डंडी को, ये देखिए, और इस कटिंग को, सॉरी। और इसी प्रकार इसकी भी कटिंग है, ये देखिए, बस ये कटिंग को हमें इस तरह लेना है और ये देखिए, और इसे मिट्टी में एक होल करने के, होल करने के बाद इसको बस इस तरह हमें मिट्टी में दबा देना है। ये देखिए, और ये ढेरों इसके जो प्लांट हैं वो तैयार हो जाते हैं। और आप देख सकते हैं ये मैंने एक छोटी सी ऑयल की जो बॉटल होती है उसमें लगाया हुआ मेरा प्लांट है। मैंने बस इस प्लांट को एक ही बार परचेज़ किया है, उसके बाद मैंने दोबारा इस प्लांट को कभी परचेज़ नहीं किया फ्रेंड्स। इसी की ही कटिंग मैं ग्रो करती रहती हूँ और इसी से ही मैंने अपने गार्डन में ढेरों प्लांट जो है तैयार कर लिए हैं। और आप देखिएगा गर्मियों में इस प्लांट में बहुत अधिक फूल आपको देखने को मिलेंगे मेरे गार्डन में। मुझे बहुत अच्छे लगते हैं इनके फूल, बहुत ही खूबसूरत होते हैं इनके फूल और ये जो कटिंग से बहुत ही आसानी से लग भी जाते हैं। तो इस प्रकार के प्लांट्स।